हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नई वीडियो में। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा Neurobion forte RF injection के बारे में। इसकी डिटेल रिव्यू मैं आपको देने वाला हूं और डिटेल जानकारी आपको देने वाला हूं कि ये जो इंजेक्शन है ये किन किन बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है और इसके इस्तेमाल से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं, क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं इसके बारे में। तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आएँ तो इस, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानेंगे कि ये कौन से ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये जो Neurobion forte RF injection है ये मर्क फार्मा की बनाई हुई बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। और इसके अंदर के मॉलिक्यूल की अगर हम बात करें तो इसके अंदर तीन प्रकार के मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है। पहला है मिकोबालामिन, दूसरा है पायरिडोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड और तीसरा है निकोटीनामाइड। इसके अंदर जो एम्पुल होती है वो इस प्रकार से होती है। देखिए, इस प्रकार की पैकिंग होती है। यहाँ पे ब्लैक पैक आपको मिलता है इस ढंग से। इसकी एमआरपी की बात करें तो पर एम्पुल की प्राइस जो है वो लगभग फोर्टीन रुपीज़ के आसपास है। पर एम्पुल की ये टू एम एल की एम्पुल होती है। और अगर आप इसके अंदर के मॉलिक्यूल की मात्रा की बात करते हैं तो मिकोबालामिन जो है वो आपको एक हज़ार एम सी जी मिलती है, पायरिडोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड हंड्रेड एम जी मिलती है और निकोटीनामाइड जो है वो यहाँ पे आपको हंड्रेड एम जी मिलती है। इसके अंदर बेंजोइल अल्कोहल का भी इस्तेमाल किया गया है जो कि टू परसेंट इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है। ये जो इंजेक्शन है ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करता है। अगर आपको किसी भी तरह की वीकनेस की समस्या होती है, नसों में दर्द वाली जो समस्या होती है, उसमें भी ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करता है। बहुत सारे जो एजेड होते हैं, एजेड लोग होते हैं जिनकी एज जो है फोर्टी प्लस होती है, उनको कमर में दर्द जैसी समस्या होती है या फिर घुटनों में दर्द जैसी समस्या होती है, तो उस स्थिति में भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है और वहाँ पर भी ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करता है। ये जो न्यूरोबियन इंजेक्शन है इसका इस्तेमाल डॉक्टर खास करके नसों में आने वाली कमजोरी पे करते हैं, जिसमें कि ये नसों को बहुत ही जल्द रिकवर करता है। हमारी भैंस जो कमज़ोर हो जाते हैं या फिर टूट जाते हैं उसमें ये बहुत ही जल्द रिकवर पहुंचाता है। तो इस ढंग से आपकी नसों में दर्द होती है या फिर आपके कमर में दर्द होती है या फिर घुटनों में दर्द होती है तो वहाँ पर इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर इस प्रकार की एम्पुल आपको देखने को मिलती है और इसके अंदर जो मॉलिक्यूल है वो आपको रेड दिखाई देती है। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।